So hey guys, this is Harsh Khowal, welcome back to my another vlog. तो आज मेरा यार मोमोज खाने का बहुत ज़्यादा दिल हो रहा था, तो मैंने क्या करा, सीधे ज़ोमैटो खोला और ऑर्डर करा Hunger Strike से। आ, बता देता हूँ पहले, Hunger Strike जो है Lajpat Nagar amar colony में सिचुएटेड है, और जिन लोगों को नहीं पता उनके लिए था, जिन लोगों को पता है तो well and good. Hunger Strike को मैं जब से जानता हूँ, जब से मैं स्कूल में था, तो स्कूल के बाद मैं बहुत जाता था, कोचिंग के बाद बहुत जाता था, बट अब लॉकडाउन है और ये कोरोना की सिचुएशन है तो गए हुए भी बहुत टाइम होने वाला है। तो मैंने इनके यहाँ से मोमोज़ मंगाए थ्री टाइप्स के। पहले tandoori momos मंगाए हैं मैंने चिकन, और एक fried sorry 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 fried paneer momo मंगाए हैं मैंने इनके, और एक शारमा मंगाया है, और एक और मोमो है इनके, आ, ये ये भी कोई दूसरे मोमोज है, बाकी हम चेक कर कुरकुरे मोमोज, सॉरी कुरकुरे मोमोज हमने मंगाए हैं। तो चलिए हम इनको टेस्ट कर दें, प्लेटिंग कर दें, फिर मिलते हैं आपसे प्लेटिंग के बाद। तो मैंने अपनी पैकिंग कर ली। सबसे पहले मैंने निकाले हैं chicken kurkure momos, जो जिसकी मुझे कॉस्टिंग पड़ी है two hundred rupees five pieces six pieces के लिए। फिर उसके बाद मेरे को मिले चिकन तंदूरी मोमो, जो इनके सबसे ज़्यादा फेमस और यू एस पी है, इसकी कॉस्ट मुझे पड़ी है वन सिक्सटी एट पीसीस। फिर उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास paneer fired momos हैं, इसकी कॉस्ट मुझे पड़ी है one twenty for five pieces. उसके बाद मेरे पास शावरमा है, आप इसे पास से देखिए, इसकी कॉस्ट मुझे पड़ी है नाइन्टी रुपीज़ पर पर शावरमा। तो उसे बीच में से कट कर देते हैं। तो सबसे पहले हम टेस्ट करते हैं इनके कुरकुरे मोमोज। तो बात करते हैं कुरकुरे मोमोज की, इसे पास से देखते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा क्रंची है मुझे लग रहा है, इसको बाहर से कवर करते होंगे I think. मैंने तो वीडियोस में देखा कौन से जो हम खाते हैं उससे अब बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो इसे तोड़ के देखते हैं, इसके अंदर से ये आप देख सकते हैं अंदर से बेहतरीन फिलिंग हुई हुई एकदम चिकन की, और कोई कंजूसी वाला हिसाब नहीं है। और टू हंड्रेड थोड़ा मुझे इसके लिए क्वाइट महंगा सा लगा सिक्स पीसीस के लिए, बट अगर इसका प्राइस वन फिफ्टी होता तो अच्छा रहता, क्योंकि इनका एक मोमोज़ जो है नॉर्मल मोमोज़ से डबल साइज़ है। तो आप इसे पास से देख सकते हैं, इसके अंदर चिकन अच्छे से फील करा हुआ है। ये देखिए, अब इसे हम टेस्ट करके देखते हैं अपनी रेड केचप से। सबसे पहले इसके साथ मुझे दो केचप मिली, मिंट और रेड। बात करें टेस्टिंग की, सबसे पहले इनकी केचप पे, केचप थोड़ी सी स्पाइसी है इनकी, ये वाली केचप जो है इनकी रेड चिली सॉस। और अब हम मोमोज़ की बात करें तो इसके अंदर चिकन की क्वांटिटी बहुत अच्छी है और एकदम फ्लेवरफुल चिकन है इसके अंदर। टेस्ट जो है अलग ही आ रहा है मोमोज़ को खाने में, और क्रंचीनेस जो है मुंह में जाने के बाद ना अलग फील हो रही है एकदम। जब उसे च्यू करोगे तो कट कट कचर कचर की आवाज़ होती है ना, वो अलग आएगी। अब इसे हम टेस्ट करते हैं इनकी मिंट चटनी के साथ, उसके साथ कैसा लगता है पास से देख सकते हैं आप कितना अच्छा लग रहा है ये।
नॉर्मल है, मिंट चटनी के साथ आपको इसका ज़्यादा फ्लेवर या टेस्ट नहीं आएगा, मिंट मिंट का ज़्यादा टेस्ट आएगा। आप अगर इसे मिंट मिंट चटनी के साथ आप खाओगे उसका कोई फ़ायदा भी नहीं, आप इसे रेड चिली के साथ ही खाओ, उसी के साथ इसका बेस्ट ऑप्शन है। या फिर आप मेयोनीज़ के साथ खा सकते हैं अगर आपको मेयोनीज़ पसंद है, बट मैं तो प्रेफर करता हूँ रेड चिली सॉस ही खाऊँ मोमोज़ के साथ जो मिलती है इनकी चिली सॉस। मैं इसे देना चाहता हूँ फाइव में से फोर पॉइंट फाइव स्टार। अब हम टेस्ट करते हैं अपने चिकन tandoori momos, इनके जो यू एस पी है बेस्ट, अब हम उसे टेस्ट करते हैं। सबसे पहले आप इसे देखिए पास से लाके, ग्रेवी है इसकी अच्छी हो रही है, एकदम गर्म है। इसका साइज़ सबका सेम he I think. इसे अंदर से देखिए एकदम जूसी है, अंदर आप इसके फिलिंग देख सकते हैं, पूरी चिकन की फिल है अच्छे से, कोई उसमें नहीं है, इसमें वेजिटेबल्स भी डली हुई चॉप्ड होके, और चिकन इसमें अच्छे से फिल्ड है, सबसे अच्छी बात ये। और जो इनकी ये मैदा की जो लेयर होती है बाहर जिसे कवर करते हैं मोमो को, वो भी इनकी ज़्यादा मोटी नहीं है, वो भी पतली है। मतलब बहुत सी जगह पे क्या होता है ज़्यादा मोटी रहती है, वो भी इनकी इतनी मोटी नहीं है, आसानी से ब्रेक हो रही है, टूट रही है। तो चलिए हम इनका मोमो ट्राई करते हैं रेड चिली सॉस के साथ। पहले तो हाथ से खाने का जो मज़ा है वो अलग ही मज़ा है। बाकी जो लोग कमेंट करें बाद में वीडियो पे हाथ से खा रहे हो ये कर रहे हो, क्योंकि हाथ से खाने का एक अलग ही मज़ा है, खा के देखना। स्पून और फोक से कोई भी खा लेता है, टेस्ट उसका अच्छा नहीं लगता, खा के वो मज़ा नहीं आता जो हाथ से असली खाने का हाथ से ही मज़ा है। तो अब हम इसके बात करते हैं टेस्ट की। जो इसकी सॉस है उसमें बटर और क्रीम का बहुत ज़्यादा टेस्ट आ रहा है, अलग लेवल है, इसके टेस्ट को एनहेंस कर रहा है बटर और क्रीम। बात करें थोड़ा इसमें ना सॉल्टीनेस थोड़ी ज़्यादा लग रही है, अब पता नहीं वो बटर की वजह से ज़्यादा है या इसमें नमक ज़्यादा पहले से डल गया, अब वो तो मुझे पता नहीं, बट इसमें थोड़ी सॉल्टीनेस ज़्यादा लग रही है। और इसका <clears throat> size भी लगभग डबल है एक मोमोज़ के। इसकी मुझे प्राइस पड़े one sixty for eight pieces, तो ये मुझे जहाँ तक है सही लग रहा है, क्योंकि वन सिक्सटी आप एट पीसीस के लिए दे सकते हैं आराम से, कोई इतना महंगा नहीं। और अच्छे डबल साइजेस मोमोज़ और फुल्ली लोडेड चिकन मोमोज़ हैं, तो it's a better deal आपके लिए और अच्छा होगा, आप इसे <clears throat> prefer test करें। मिंट चटनी के साथ <clears throat> इतना फ्लेवरफुल नहीं लग रहा है इनका मोमो, ये वाले भी वो वाले भी, बस मिंट मिंट का ज़्यादा फ्लेवर आ रहा है। ये तो बंद ही कर दो, इस तो अच्छी नहीं लग रही है बिल्कुल भी। और हाँ यार <clears throat> इस इसको टेस्ट करने से पहले बोल दूँ भाई, जो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करते, मैंने जाके देखो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मुझे वहाँ पे जाके फॉलो करो, फेसबुक पे भी फॉलो करो, और लिंक पे नहीं जाना तो डायरेक्ट फेसबुक खोलो, डाल दो foody harsh, मेरा पेज आ जाएगा। इंस्टाग्राम खोलो, डाल दो foody harsh, मेरा पेज आ जाएगा। बहुत सिंपल है, जाके फॉलो कर दो जल्दी जल्दी से। तो चलिए इसे पास से देखते हैं। ये भी नॉर्मल मोमोज से डबल <clears throat> है साइज़ में। इसे अच्छे से खोल के दिखाते हैं। फिलिंग इसके अंदर क्या क्या फिल है, अच्छे से देखिए, इसके अंदर पनीर है और वेजिटेबल्स हैं, अनियन है, कुछ ग्रीन वेजिटेबल्स हैं। ये आप देख सकते हैं क्रंचीनेस है इसके अंदर अभी भी बरकरार। थोड़ा टाइम हो गया तो थोड़ा सॉगी सॉगी हो गया होगा, क्योंकि इसे लाए हुए थोड़ा टाइम हो गया ऑर्डर का। तो अब इनसे हम टेस्ट करते हैं। यार <clears throat> first of all test में बहुत ज़्यादा बेस्ट है, मतलब अच्छा है। जो नाम है इनका <clears throat> hunger strike, उसमें <clears throat> एकदम खरे उतरे हैं कि मोमोज बेसिकली इस मोमोज के लिए, क्योंकि इसे पास से दिखाना चाहता हूँ मैं एक बार। आप कहीं पे भी बाहर अगर मोमोज ट्राई करते हो ना वेज में और पनीर वेज में, तो आप वो उन्हें पता है आप <clears throat> cabbage उसके अंदर भर देते हैं अच्छे से, और कुछ नहीं भरते, कैबेज कैबेज रहते। पनीर के अंदर भी वो कैबेज मिक्स कर देते हैं वेज के साथ, बट इसके अंदर ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप देख सकते हैं इतनी पास से भी इसके अंदर कैबेज ही नहीं है, सिर्फ पनीर और अनियन है और ग्रीन ग्रीन कुछ है, पता नहीं जैसे धनिए के पत्ते हैं, आप ये देखिए, बट इसके अंदर कैबेज नहीं। सबसे अच्छी बात यही है। इसकी कॉस्टिंग फाइव के लिए one one twenty I think सही है, नॉर्मल बंदा ले सकता है कोई भी, five pieces more than enough है। और इसे खा के एक बंदे के लिए बहुत ज़्यादा है इनफ, ये खा के उसका अच्छे से पेट भर सकता है। अब आ गए हम अपनी लास्ट डिश पे, या लास्ट आइटम पे, इसे आप बोल सकते हैं, जिसका नाम है शौरमा। आप इसे अच्छे से देखिए एक बार, मैं इसे पास से दिखाता हूँ। इसे खोल के इसके अंदर चिकन की अच्छे से फिलिंग की हुई इन्होंने, और इनकी जो रोटी है वो भी बहुत थिन है, बहुत ज़्यादा पतली है और अच्छे से कुक्ड है। और इस पर ऑयल ऑयल लगा हुआ है, मेयोनीज I think mayonnaise भी लगी हुई है इस पर अच्छे से, इसमें मिक्स्ड है। और इनके चिकन में जो है छोटे छोटे, बिल्कुल आप पास से अगर देख सकते हैं, मेरे कैमरे में अगर दिखा सकते हैं तो पास से देखिए, इसमें छोटे छोटे एकदम टमाटो अनियन है इसमें फिल्ड है, चॉप बिल्कुल छोटे छोटे, और चिकन के छोटे छोटे चंक्स हैं। तो <clears throat> इनका शवरमा भी मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहा हूँ, तो इसे हम खाते हैं मेयोनीज़ के साथ। यार शवरमा इतना बेस्ट नहीं है जितना ये दिखने में लग रहा है, <clears throat> क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा ऑयल ऑयल हो रहा है, ऑयल ऑयल सा <clears throat> oil oil है क्या इसमें लगा हुआ है, बहुत ज़्यादा ऑयल पता नहीं, और बहुत ज़्यादा ना नमकीन हो रहा है, ऐसा लग रहा है इनसे ज़्यादा इसमें नमक डल गया, कुछ और हो गया, वो मैं पता नहीं। <clears throat> But इनका शावरमा इतना ज़्यादा टेस्टी नहीं निकला जितना मैं सोच रहा था, और मुझे देखने में लग रहा था कि भाई बहुत ज़्यादा अच्छा होगा या अलग ही दिखेगा उस शावरमा, बट ऐसा नहीं निकला। <clears throat> Shawarma normal है, खा सकते हो। नाइन्टी रुपीज़ भी इसके थोड़ी सी हाई कॉस्टिंग है, अदरवाइज़ आपको सिक्सटी या फिफ्टी रुपीज़ में पर पीस शावरमा मिल जाता है नॉर्मली, कहीं पे भी आप जाओगे। वहाँ नाइन्टी रुपीज़ इसके थोड़ा क्वाइट हाई है। व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को <clears throat> subscribe कर देना, और मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। डिस्क्रिप्शन में लिंक है या स्क्रीन पे इधर उधर कहीं आ रहा होगा मेरा दोनों का हैंडल। तो मिलते हैं तुमसे दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, stay home, stay safe.